नमस्ते दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज बात होगी सुनोवा इजी लाइफ की जो एक नाट्रल एनरजी बूस्टर कैपसूल है तो हम इस कैपसूल में उपस सभी नूट्रिन्स की विस्तार में बात करेंगे और देखेंगे कि ये कैपसूल कैसे काम करती है और ये कितनी फाइदेमंद है डे टू डे लाइफ में इनरजी बूस्टिंग के लिए ये कैपसूल मौरिंगा, स्पिरलनुगा और ग्रेप सीड जैसे सूपर फूड के साथ साथ कुछ टाइम टेस्टेड आयर्दिक हर्फ का एक यूनिक कॉम्बिनिशन है जिसके बारे में अब हम आगे विस्तार में बात करेंगे तो पूरी और सही जानकारी के लिए आप पस इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखते रहेगा दोस्तों आज कल हम सभी का जो बीजी स्चेडूल है वो एक ऐसा फैक्टर बन गया है जिसे टालाग नहीं जा सकता और अपने काम में बीजिर रहना लोग को प्रावड फिलिंग देता है लेकिन वे ये भूल जाता है कि वे अपने हेल्थ को इग्नोर कर रहे हैं और जिससे आगे चलकर उन्हें बड़ी परेशने भी हो सकती है नियमित वया, हाई इनर्जला डाइट, परियाप तनीन और तनामत जीवन शेली ये सुनशित करती है कि हम उर्जावान और सक्रिय रह सके लेकिन इसके साथ साथ कुछ प्रावड़क चीज़े जो है वो शरीर के लिए बहुत यावाशक होती है जो रसायन के रूप में काम करती है और शरीर को अधिक उर्जावान और फूर्तिना तकदवर बनाती है तो इस पावरफुल फॉरन वे शामिल है अंगूर के बीच अंगूर के बीचों का एक्स्ट्रैक्ट, फेनोलिक एसिड, एन्थोसाइनिन, फ्लेवनाइड्स और ओलिगेमरिक प्रो एन्थोसाइनिड कॉम्पलेक्स से भरपूर होता है ये एक अंटी ऑक्सट्रैक्ट के रूप में काम करता है और हमें ऑक्सट्रैस, टीशू डैमेज और इंफ्लामेशन से बचाता है दोस्तों अध्यान से पता चलता है कि यहां रक्त प्रभावा में सुधार करता है और ब्रड़ पेशल को बैनस बनाया रखता है और हड्डियों के स्वास्त और कोलोजन के गठन में सुधार करता है इसमें स्पिरलोना भी शामिल है स्पिरलोना विटामिन B कॉंप्लेक्स, बिटा कैरूटिन, विटामिन E, एंटी ऑक्सिडेंट खनीजेस, क्लोरोफिल और फाइकोसालिन जैसे पोशक ततो होने से इसे सुपरफूर माना जाता है दोस्तो स्पिरलोना प्रूटिन का बहुत अच्छा सोर्स है और अध्यावाँ से पता चलता है कि स्पिरलोना क्रोनिक फटिक सिंड्रोम, डाइपेटीज, हाई कोलेस्ट्राल, ट्राइगलिसरेड आधी को रोख सकता है और उनका इलाज़ भी कर सकता है अश्वगंधा एक विश्व सिनिय आहिरदिक रसाने के रूप में काम करता है ये वैयाम के दोरान शारणिक प्रदशन को बढ़ाता है और शरील को फिर से एनर्जास करके उठ जाके स्तर को भी बढ़ा देता है ये सामाने दुरबलता याने जनलाज़ विकनेस और तनाव प्रदित ठकान के लिए सबसे प्रभवी स्वास्तर टावनेक में से एक है इसके तनाव विनाशक और अन्य चिकिस्यो गुणों के कारण अश्रुगंदा को एडप्टोजेन के रूप में वरिकुत किया गया है एडप्टोजेन शरीर को शार्रिक और मानसिक तनाव का विरुवत करने में मदद करने के लिए जाने जाते है ये नीन की गुणवत्ता में सुधार लाने में हिल्प करता है और पोटेशियम, सोडियम, मैगनेशियम, लोहा, तामबा और कैल्शियम, टैनिंग जैसे खनीजों का एक समुर्द स्तोत है जो एक स्वस्त प्रत्रक्षा प्रणाली यानि स्ट्रॉंग इम्यून सिस्टेम के लिए बहुत ही आवशक होता है मोरिंगा ओलिफेरा यानि सहिंजन की पत्तियों का उप्योग हाइपर कोलेस्ट्रोमिया, उच्च रक्तचाप, मदुमेह, इंच्रिन रेजिस्टिंस, नॉन अल्कॉलिक लिवर सिरोसिस सहीत कई पुराने स्थितियों में फाइदिमन देखा गया है मोरिंगा ओलिफेरे के पत्तों में फिलेमनाइड्स एवं एन्थोसाइनिन पोशन मूले बहुत उच्च दरजा में होता है और ये एनरजी बुस्टर के रूप में उप्योग किये जाता है ये उतकुष्ट प्रोटीन, लोहा, विटामिन और खनीजों का स्तोत है इसमें विटामिन A, विटामिन B1, B2, B3, B6, फॉलेट और एसकॉर्बिक एसिड, कैल्शम, पोटेशम, आइरिन, मैगनेशम, फॉस्फरस, जिंक आदी होते है मोरिंगा सूजन और दर्द को कम करने का काम करता है दोस्तो, गोक्षूर, मोनोमाइड ऑक्सिडेस के रजिस्टन्स के अवरोत के रूप में कार्य करता है ये मेंटर और फिजिकल वेल बिंग को बढ़ा देने के लिए शरीर में सेरेटोरिन को नियंतरित करता है ट्रेबुलस ट्रेस्टेस्स यानि गोक्षूर का सेवन तनामुक्त करने और मनोवैज्यानिक विकारों को दूर रखने में हेल्प करता है ये कामेच्छा को बढ़ाने में, मूत्रपत को स्वस्तर रखने में और सूजन को कम करने में भी मदद करता है गोक्षूर पुर्षो में टेस्टेस्स्ट्रों हार्मोन को बढ़ाने में बहुत ही हेल्पुल होता है टेस्टेस्ट्रों के अच्छे स्तर से मन को शांती मिलती है तो बात करते हैं कि किन लोगों को इस कैपसूल को लेना चाहिए तो 18 साल से उपर का कोई भी पुरुष्या महिला जो कहीं नौकरी करते हैं या घर का काम काच करते हैं वो इस कैपसूल का सेवन कर सकते हैं जो लोग दिन भर वैस्त रहते हैं या जिने भागदर करनी पड़ती है उन सभी के लिए भी ये बहुत ही यूसफूल और बहुत जरूरी सप्लिमेंट है ठीक से खाना खाने के बावजूब भी जो लोग बहुत ही लोग एनरजी फील करते हैं बार बार जो थकान का अनुभाव करते हैं और थोड़े से काम से थक जाते हैं उनके लिए भी ये कैपसूल अच्छा काम करता है जिन लोग की immunity विक होने के वज़ा से जिने seasonal changes से health related issues का सामना करना पड़ता है उन लोगों भी ये capsule काफी फाइदमन देखा जाता है दोस्तों बहुत सार लोग जो होते हों टेस्टेस्टों की कम्भी के कारण बहुत ही बुचे-बुचे से लगते हैं उनके लिए भी ये capsule फाइदमन देखा जाता है तो दोस्तों बात करते हैं इस capsule के doses की तो इसका एक capsule सुभा और शाम को खाना खाना के बाद पानी के साथ लेना होता है दोस्तों ये कोई दवा नहीं है वलकि ये एक energy multi-vitamin, multi-mineral antioxidant supplement है इस capsule की कोई भी non-sylubic नहीं है लेकिन किसी प्रकर के आपको allergy हो या कोई बहुत बड़ी बीमारी हो तो इससे लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार जरूर बात किशेगा तो दोस्तों ये थी जानकारी सुनोवा के easy life capsule की यदि आपको इसके बारे में और किसी भी प्रकर की जानकारी चाहिए या आप इसे लेना चाहते है तो description में अलग-लग sources दिये है वहां से आप इसे ले सकते है दोस्तों में आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए जरूर फाद्यवन रही होगी आप आपके इसे जोड़े सवाल हमें नीचे comment बकने जरूर लिख सकते है दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करें हम बहुत जल्दी एक ऐसी informative वीडियो के साथ फिर से लोटेंगे तब तक के लिए take care